तो गाइज़ आपके लिए मैं स्टाइल कंपोनेंट का Crash Course लेके आ गया हूँ, जहाँ पे मैं आपको स्टाइल कंपोनेंट का लगभग हर चीज़ आपको एक्सप्लेन करूँगा, वो भी काफ़ी अच्छे से, ठीक है। और उससे पहले जान लेते हैं कि जो स्टाइल कंपोनेंट है वो कितनी कंपनियाँ यूज़ करती हैं। तो अभी मैं फ़िलहाल स्टाइल कंपोनेंट के होम पेज पे हूँ, तो मैं अगर नीचे स्क्रॉल करूँ तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारे जो कंपनियाँ हैं जो स्टाइल कंपोनेंट को यूज़ करती हैं सारे यहाँ पे लिस्टेड है। तो यहाँ पे गिटहब भी यूज़ करता है, गूगल भी यूज़ करता है और काफ़ी सारे यहाँ पे जैसे स्पॉटिफाई हो गया। और यहाँ पे आपको प्रीव्यू भी देखने को मिल रहा है कि कौन-कौन से यूज़ करते हैं। और इसका जो पैकेज का सपोर्ट है आप देख सकते हैं थर्टी सिक्स के स्टार मिला हुआ है, ठीक है, इसका पैकेज पर, ठीक है। तो इसी से आप जान सकते हैं कि काफ़ी पॉपुलर पैकेज है स्टाइल्ड कंपोनेंट। तो अगर आप इसे सीखना चाहते हैं तो आप ज़रूर से सीखें, क्योंकि इसके सीखने से आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो स्टाइल कंपोनेंट के क्या-क्या फ़ायदे हैं थोड़ा सा जान लेते हैं। तो सबसे बड़ा फ़ायदा है कि आपको यहाँ पे जो क्लास नेम का बग है उससे जूझना नहीं पड़ता है। तो आपको कोई यूनिक क्लास नेम रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी स्टाइल कंपोनेंट के अंदर। और जो डुप्लीकेशन का जो इशू आता है नॉर्मल सीएसएस में वो नहीं आएगा, ओवरलैप का इशू नहीं आएगा, मिस स्पेलिंग यानी गलत स्पेलिंग लिख दिए उस सब का इशू यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद अगर मान लीजिए जो प्लेन सीएसएस होता है उसमें अगर आप कोई कंपोनेंट पे स्टाइलिंग अप्लाई किया और उसका जो सीएसएस डिलीट करना होगा तो उसमें आपको काफ़ी सारे दिक्कतें का सामना करना पड़ता है। लेकिन जो स्टाइल कंपोनेंट अगर आप यूज़ करते हैं तो कोई भी सीएसएस का जो भी प्रॉपर्टी आप आसानी से डिलीट कर सकते हो, यानी खोजने में, नेविगेट करने में काफ़ी आपको आसानी मिलती है। उसके बाद यहाँ पे सिंपल डायनेमिक स्टाइलिंग, इससे क्या समझ में आ रहा है कि आप जावास्क्रिप्ट से ईजिली स्टाइल को यहाँ पे मैनिपुलेट कर सकते हैं, यानी कुछ भी प्रॉपर्टी को जावास्क्रिप्ट से ही हैंडल कर सकते हैं, जो कि आप प्लेन सीएसएस में करने के लिए आपको डिफरेंट डिफरेंट क्लास नेम बनाना पड़ता था, ठीक है। तो उससे आप बच जाएंगे। उसके बाद इसका जो मेंटेनेंस है वो काफ़ी आसान है और आप देखेंगे कि जितने मैं स्टाइल कंपोनेंट के जो भी कंपोनेंट बनाऊंगा ना उसका नेम से ही आप समझ जाएंगे कि उसका क्या काम है। तो इस वजह से जो इसका मेंटेनेंस होता है वो काफ़ी आसान हो जाता है। ऑटोमेटिक वेंडर प्रीफेचिंग, तो इसका मतलब क्या हुआ कि आप सीएसएस लिख दीजिए स्टाइल कंपोनेंट के मदद से, बाकी जो स्टाइल कंपोनेंट का जो लाइब्रेरी है वो आपके लिए जो भी सीएसएस उसको अच्छे से हैंडल करेगा ताकि आप बेनिफिट ज़्यादा से ज़्यादा ले सकें, ठीक है। तो ये सब फ़ायदे हैं जो कि आपको स्टाइल कंपोनेंट के अंदर देखने को मिलता है। तो गाइस मैंने बेयर मिनिमम रिएक्ट ऐप को सेटअप कर लिया है और देखिए ये रनिंग भी हो रहा है। तो चलिए सबसे पहले क्या करेंगे, स्टाइल्ड कंपोनेंट है उसको हम लोग इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ से टर्मिनल को स्प्लिट कर लेता हूँ और सिंपली यहाँ पे लिखेंगे N P M I styled component, ठीक है। तो आपको एंटर मार के सिंपल इसको ऐसे इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। तो इंस्टॉल करने के बाद मैं क्या करूँगा कि इसके अंदर अभी जो ऐप जेएस में जितना भी चीज़ें हैं मैं क्या करता हूँ इसको यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। सिंपल अभी के लिए एक डिव ऐड कर देते हैं।
और इसको भी हटा देते हैं क्योंकि इसकी ज़रूरत नहीं है। इसके बाद देखेंगे यहाँ पे ब्लैंक हो गया। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक एच वन टैग बनाएंगे और उसका एक रैपर बनाएंगे, ठीक है। तो स्टाइल्ड कंपोनेंट को यूज़ करने के लिए सबसे पहले स्टाइल्ड को यहाँ पे इंपोर्ट कर लेते हैं। तो लिखते हैं स्टाइल्ड फ्रॉम स्टाइल्ड कंपोनेंट, ठीक है। तो ये हमारा स्टाइल्ड आ गया है। और स्टाइल्ड कंपोनेंट का जो भी कंपोनेंट आपको बनाना है वो आपको फंक्शन के अंदर कतई नहीं बनाना है, उसके ऊपर में लिखना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं एक टाइटल बना लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे लिखते हैं कॉन्स्ट और इस कैपिटल में होगा, ठीक है, टाइटल। और आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ लिखना है स्टाइल्ड डॉट, और डॉट के बाद आप देखेंगे कि जितने भी यहाँ पे एच टी एम एल के टैग है वो सारे यहाँ पे आ गए। देखिए एच वन आ गया, एच टू आ गया, सारे यहाँ पे विजिबल है। तो मैं अभी फ़िलहाल के लिए एच वन ले लेता हूँ, ठीक है। और इसके बाद आपको कीबोर्ड में जो बैकटिक्स का बटन है उसको क्लिक करना है। तो आपको बैकटिक्स का बटन कहाँ मिलेगा, जो वन होता है ना उसके जस्ट पहले ही मिलता है, ठीक है। तो इसको मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ये आ गया। उसके बाद एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि आपको एक एक्सटेंशन वी एस कोड में इंस्टॉल करना होगा, ठीक है। नहीं तो आपका जो कोड सिंटैक्स का जो हाईलाइटिंग है वो काम नहीं करेगा। तो आपको कौन सा एक्सटेंशन इंस्टॉल करना मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप लिखेंगे स्टाइल्ड कंपोनेंट्स, सर्च मारना है। तो यहाँ पे आपको ये वाला मिल रहा है ना, V S code styled component, तो इसको सिंपली आपको क्या करना है, इंस्टॉल मारना है। तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि जो बैकटिक्स के अंदर जो भी आप कोड लिखेंगे ना वो सही से हाईलाइट होगा। तो मैं मान लीजिए यहाँ पे प्रॉपर्टी लिखता हूँ फॉन्ट साइज, तो यहाँ पे जितने भी आप प्रॉपर्टी देख रहे हैं सी एस एस का ऑटो हाईलाइट हो रहा है, तो ये हो रहा है इसके मदद से, स्टाइल कंपोनेंट का एक्सटेंशन के बदौलत। तो आपको सबसे पहले ये वाला इंस्टॉल कर लेना होगा वी एस कोड में, ठीक है। तो फॉन्ट साइज मैं रख लेता हूँ फ़िलहाल के लिए थ्री रैम, ठीक है। इसको सेव करते हैं और इस टाइटल को हम लोग क्या करेंगे, इस डिव से रिप्लेस कर देंगे। तो मैं क्या करता हूँ, कंट्रोल भी कर देता हूँ और यहाँ पे लिखते हैं Styled components, ठीक है। इसको सेव करते हैं और आउटपुट देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे आ गया। और इसको चाहे तो मैं और भी बड़ा कर सकता हूँ, तो सिक्स रैम कर देते हैं। तो देखिए काफ़ी बड़ा हो गया। और इस टाइटल के ऊपर चाहे तो आप एक रैपर कंपोनेंट भी बना सकते हैं। तो चलिए एक बनाते हैं, कॉन्स टाइटल रैपर नाम रख देते हैं इसका, लिखते हैं स्टाइल्ड डॉट और एक डिव एलिमेंट ही रखते हैं, ठीक है। और बैकटिक्स दबाएंगे और इसका सिंपली क्या करेंगे, जो बैकग्राउंड कलर है लिखते हैं बीजी। तो एमेट के जितने भी यहाँ पे शॉर्टकट हैं वो सब आपका काम करेगा। देखिए बीजी लिखने से बैकग्राउंड आ गया, मैं इस पर क्लिक किया और बैकग्राउंड को मैं सेट कर देता हूँ इसका कलर ब्लू, ठीक है, ब्लू। तो सेव करते हैं।
तो अभी आपका काम नहीं करेगा क्योंकि हमारा जो कंपोनेंट है उसके ऊपर कवर करना होगा ना। तो सिंपल इसको कट करके जो टाइटल रैपर है उसको यूज़ करते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। तो देखिए अभी हो गया। अब देखते हैं बैकग्राउंड, तो यहाँ पे आ गया। तो ये बैकग्राउंड कलर इसका ब्लू है तो इस इसका कलर मैं वाइट कर देता हूँ, ठीक है, स्टेप। तो देखिए काफ़ी मस्त लग रहा है और देखिए कितना अच्छा लग रहा है। इसको पढ़ने में आप इजीली समझ जाएंगे कि ये टाइटल है और इसको टाइटल को रैपर है, तो इसको पढ़ना काफ़ी आसान है। यानी इसी से आपको पता चल जाएगा कि कितना आसान हो जाएगा आपका कोई भी सीएसएस का कोड मेंटेन करना, ठीक है। और इसको चाहे तो आप सेपरेट फोल्डर में भी रख सकते हैं। तो कैसे रखना है तो मैं बता देता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, एक अभी के लिए एक न्यू फोल्डर बना लेता हूँ ऐप, ठीक है, और इसे मैं इसके अंदर फ़िलहाल के लिए डाल देता हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं एक फ़ाइल बना लेता हूँ app dot style dot J S, ठीक है। ये वाला जो पूरा कोड है यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ और ये वाला फाइल के अंदर मैं डाल देता हूँ, ठीक है। और इसके बाद सिंपल क्या करेंगे, यहाँ पे एक्सपोर्ट लगा देंगे। एक्सपोर्ट कर दिया मैंने इसे, यहाँ से भी एक्सपोर्ट, ठीक है। और इसके बाद हम लोग सिंपली इसको यहाँ से हटा देते हैं और इन चीज़ों को हम लोग इंपोर्ट कर लेंगे। तो इंपोर्ट करने के लिए आपको दबाना है कंट्रोल स्पेस। तो देखिए इंपोर्ट आ गया, इसको भी मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो अब बिहेवियर में कोई भी चेंज नहीं आएगा। तो यहाँ पे ऐप को मैंने इसमें रखा था ना फोल्डर में, इसके वजह से इसका जगह बिगड़ गया है, तो इसको ऐप स्लैश ऐप में कर देते हैं, ठीक है। अब ये काम करेगा। तो देखिए एग्जैक्ट सेम बिहेवियर। तो देखिए कितना आसानी से आप यहाँ पे स्टाइल को मेंटेन कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो स्टाइल कंपोनेंट को एक ही फाइल में रख सकते हैं, आपको सेपरेट बनाने की ज़रूरत नहीं, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, वापस से रिस्टोर मार देता हूँ, इसको कट करते हैं, डिलीट मारते हैं और इसे यहाँ पे वापस से पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। तो जब भी आप स्टाइल कंपोनेंट के जो भी कंपोनेंट क्रिएट करें ना, उसको आप क्या करें, अपने जो भी मेन फंक्शन है उसके जस्ट नीचे रखें, ताकि आपको पता चल जाए कि जो भी स्टाइलिंग का फाइल है वो नीचे में है, तो आपको इजीली स्क्रॉल करके आप पहुंच जाएंगे। ऊपर में रहेगा तो आपको कोई भी फंक्शन को एडिट करना है तो काफ़ी नीचे स्क्रॉल करना होगा। तो बेस्ट प्रैक्टिस होगा कि अगर आप सेम फाइल में रख रहे हैं तो आप जो भी स्टाइल कंपोनेंट है वो नीचे रखें, और इसको एक्सपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, मैं इसको हटा देता हूँ। तो चलिए अब हम लोग देख लेते हैं कि कैसे हम लोग प्रॉप्स का यूज़ करते हैं स्टाइल कंपोनेंट में, ठीक है। तो अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, जो भी यहाँ पे मैंने कंपोनेंट बनाया है उसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है, पूरा क्लियर हो गया। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, बटन्स बनाने वाला हूँ, ठीक है। तो अभी के लिए मैं एक डिव ले लेता हूँ कॉमन सा, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ बटन, और बटन के अंदर एक मैं लिख देता हूँ नॉर्मल बटन है ये, और इसी को मैं नीचे एक्सटेंड करके इस बटन को नाम रख देते हैं प्राइमरी, ठीक है, प्राइमरी बटन हो गया। और इस बटन का हम लोग क्या करते हैं, स्टाइल कंपोनेंट से एक बटन बना लेते हैं, लिखते हैं कॉन्स्ट बटन और स्टाइल आ गया डॉट, और हम लोग को यहाँ पे बटन चुनना होगा, बटन आ गया। और उसके बाद यहाँ पे बैकटिक्स लगा के बटन का कुछ प्रॉपर्टी हम लोग को अप्लाई करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कुछ कोड यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ डाल देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दो बटन आ गए, एक नॉर्मल बटन एक प्राइमरी। तो इसका हम लोग बैकग्राउंड को प्रॉप से यहाँ पे एडजस्ट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ बीजी, बीजी आ गया बैकग्राउंड कलर, और यहाँ पे हम लोग बैकटिक्स यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे इजीली हम लोग यहाँ पे जावास्क्रिप्ट भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग सिंपल यहाँ पे डॉलर का सिंबल लगाएंगे, करली ब्रेसेस आएगा, और इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, फंक्शन बना लेंगे एक छोटा सा, ठीक है। और फंक्शन को रिटर्न पास करना है यहाँ पे। तो पहले मैं क्या करता हूँ, इसमें प्रॉप्स ले लेता हूँ। तो यहाँ पे हम लोग एक और एम्प्टी ब्रैकेट खोलेंगे और यहाँ पे लिखेंगे मान लीजिए प्राइमरी, ठीक है, प्राइमरी लिख दिया। तो अगर मान लीजिए प्राइमरी एग्जिस्ट करता है तो हम लोग क्या करेंगे, इसका जो बटन का कलर है वो मैं करूँगा ग्रीन, ठीक है। और अगर ये स्मॉल में होगा, और अगर प्राइमरी एग्जिस्ट नहीं करता है तो मैं इसका जो कलर है वो वाइट ही रहने दूंगा, ठीक है। और इसके बाद जो मेन टेक्स्ट का कलर है उसको भी एडजस्ट करते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, इसी को यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। और इसमें इस बार कलर इसका वाइट रख देते हैं और इसका कलर ग्रीन, ठीक है। और ये जो बॉर्डर है इसको भी मैं ग्रीन कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे दोनों बटन जो है ना सिंपल है, यानी नॉर्मल बटन है। तो अगर हम लोग को इस बटन पे प्राइमरी अप्लाई करना है तो मैं सिंपली यहाँ पे प्राइमरी पास कर दूंगा, प्राइमरी, ठीक है। और प्राइमरी में हम लोग को यहाँ लिखना है ट्रू, ठीक है। इसको सेव करेंगे तो देखिए ये बटन प्राइमरी हो गया। तो रिएक्ट में आपको ये ऐसा पास करने की ज़रूरत नहीं है, तो इसको हटा देते हैं, फिर भी एग्जैक्ट सेम ही बिहेवियर रहेगा। तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, प्रॉप्स पास कर सकते हैं, ठीक है। और चाहे तो ऐसा मैंने किया ना, तो देखिए हम लोग यहाँ पे दो प्रॉपर्टी एडजस्ट करना पड़ रहा था, तो काफ़ी मेहनत लगेगा। अगर मान लीजिए फ़ॉन्ट अलग रखना है तो बार बार ऐसा लिखना थोड़ा मेहनत वाला काम है। तो इस मेहनत से बचने के लिए आप क्या कर सकते हैं, ये मैं लाइन ऑफ कोड को यहाँ से कॉपी करता हूँ, ठीक है, और मैं इसे अभी सिंपल यहाँ पे पेस्ट कर दिया, ठीक है। और इसके बाद हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एंड परसेंट लगा देते हैं और यहाँ पे हम लोग को एक चीज़ इंपोर्ट करना है, ठीक है। मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ सी एस एस, ठीक है, ये चीज़ इंपोर्ट हो गया। उसके बाद हम लोग लिखेंगे सी एस एस, उसके बाद यहाँ पर भी बैकटिक्स लगेगा और इसके अंदर हम लोग प्रॉपर्टी लिखेंगे ये वाला बैकग्राउंड का, तो लिखते हैं बी जी, बैकग्राउंड कलर रख देते हैं हम लोग प्राइमरी का क्या, ग्रीन, और इसका जो कलर होगा वो होगा वाइट, ठीक है। तो स्टोर सेव कर दिया मैंने। तो अब इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं सिंपल जो डिफ़ॉल्ट वाला है उसे मैं वाइट ही कर देता हूँ और इसको मैं डिफ़ॉल्ट को क्या करता हूँ, ग्रीन, ठीक है। तो आप देखते हैं कोई बिहेवियर में चेंज आया नहीं, एग्जैक्ट सेम है। तो इस इस टाइप से यूज़ करने से क्या है, हम लोग और भी इसके वेरिएंट बना सकते हैं, ठीक है। तो अगर मैं इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पे पेस्ट किया, ठीक है, इस बार मैं सेकेंडरी कर देता हूँ, सेकेंडरी, ठीक है। और सेकेंडरी में इसका जो कलर है वो पिंक रख देते हैं, पिंक, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो बॉर्डर है ग्रीन था ना, तो इसको हम लोग को पिंक करना है, तो इसको कॉपी करते हैं और इसको मैं यहाँ पे पेस्ट करके पिंक बना दिया, ठीक है। और अब ट्राई करते हैं कैसा बिहेवियर है। तो सिंपल एक और बटन बना लेते हैं और यहाँ पे लिखते हैं प्राइमरी था तो सेकेंडरी, ठीक है। तो देखिए सेकेंडरी बटन बन गया और इसका जो बॉर्डर है वो भी पिंक हो गया। तो इस टाइप से हम लोग जो सी एस एस वाला जो इसमें एक मिलता है फंक्शन उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो स्टाइल कंपोनेंट के अंदर प्रॉप्स को हैंडल करने का दो तरीका मैंने आपको बता दिया, आपको जो पसंद हो आप वो यूज़ करें, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग देखेंगे कैसे हम लोग स्टाइल्ड कंपोनेंट के किसी भी कंपोनेंट को कैसे एक्सटेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो डिफ़ॉल्ट बटन है इसको हम लोग को एक्सटेंड करना है, तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, एक और बटन बनाता हूँ, ठीक है, और इसका नाम रखते हैं बिग बटन, ठीक है। और एक्सटेंड करने के लिए आपको सिंपल क्या करना है, यहाँ पे ब्रैकेट खोलना है और इस ब्रैकेट के अंदर ये जो बटन है ये यहाँ पे आपको पास कर देना है, ठीक है। तो ये पास करने के बाद आपको वापस से बैकटिक्स दबाना है, ठीक है। और इसके बाद मैं इसको थोड़ा सेमी कॉलन लगा देता हूँ और इसके अंदर आप जो भी प्रॉपर्टी लगाएंगे वो एक्सटेंड हो जाएगा। तो क्या हम करते हैं, सिर्फ फॉन्ट साइज़ को बड़ा करते हैं, ठीक है। तो फॉन्ट साइज मैं कर देता हूँ सिक्स, टू रेम कर देते हैं, टू नहीं ज़्यादा ही छोटा हो गया, थ्री रेम, ठीक है। और इस बिग बटन को मैं क्या करता हूँ, यूज़ कर लेता हूँ जस्ट इसके नीचे, ठीक है। और यहाँ पे मैं रीनेम करके इसको रख देता हूँ बिग बटन, सेव करते हैं।
तो देखिए ये बटन आ गया। और इस खास बात देखिए कि जितना भी हम लोगों ने प्रॉप्स पास किया था ना, वो एग्जैक्ट इसमें काम कर रहा है, ठीक है। तो अगर मैं इसके कॉपीज़ बनाता हूँ, ठीक है, और इसको मैं इसको मैं प्राइमरी कर देता हूँ, प्राइमरी, और इसका नॉर्मली रहेगा। सेव करते हैं तो देखिए सबका वेरिएंट यहाँ पे बन गया, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो इस टाइप से आप कुछ भी एक्सटेंड कर सकते हैं। तो और एक चीज़ मैं बता देता हूँ कि जो भी आप स्टाइल कंपोनेंट बनाते हैं, जैसे कि मैंने अभी बटन बनाया, तो उसके अंदर आपको एज करके एक प्रॉप्स मिलता है, ठीक है, एज। तो इसमें अगर मैं लिख देता हूँ ये हो लिस्ट लिख दिया, एल आई मैंने पास कर दिया, तो ये पास करने से क्या होगा, ये जो बटन का जो एच टी एम एल का टाइप है वो लिस्ट का हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं लिस्ट होता है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पे लिस्ट हो गया ना, तो इसको इंस्पेक्ट करके भी मैं दिखा देता हूँ। ऐसे स्टाइल से ही पता चल गया कि ये लिंक में कन्वर्ट हो चुका है। तो देखिए यहाँ पे जो एच टी एम एल का स्ट्रक्चर है वहाँ पे देखिए ये लिंक है, एल आई हो गया। और अगर मैं यहाँ पे कुछ और पास करता हूँ, अभी के लिए मैं ए पास करता हूँ, ए, तो ये बन गया एंकर टैग। और यहाँ पे मैं एच आर ई एफ करके मैं क्या करता हूँ, यू आर एल पास कर देता हूँ, W W S T T P S Google dot com, ठीक है। मैं सेव करता हूँ, देख तो ये बन गया आपका लिंक। इसमें मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे लिंक खुल रहा है। तो इस तरह से एस का जो प्रॉपर्टी है वो हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए एक और मस्त चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैंने एक यहाँ पे कोड कॉपी किया है जो कि एक रिवर्स बटन का कंपोनेंट है रिएक्ट का, जिसमें हम लोग ये बटन में कुछ प्रॉपर्टी पास कर रहे हैं। तो इस बटन के अंदर जो भी चिल्ड्रन आएगा ना वो क्या होगा, रिवर्स ऑर्डर में हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसको ट्राई करते हैं। तो इसको मैं कॉपी करता हूँ और एज प्रॉप में मैं पास कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पेस्ट करते हैं तो देखते हैं रिवर्स होता है कि नहीं। तो देखिए रिवर्स हो रहा है। तो इस तरीके से आप एज प्रॉप के अंदर कुछ भी पास कर सकते हैं। कोई जैसे यहाँ पे अगर आप रिएक्ट राउटर यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे उसका जो लिंक कंपोनेंट है वो पास कर सकते हैं और उस पर भी स्टाइलिंग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको जानना बेहद ज़रूरी था। तो गाइस आप लोगों ने कभी सैस अगर यूज़ किया होगा तो उसमें आप लोग नेस्टिंग कर सकते हैं, स्यूडो क्लास सेलेक्ट कर सकते हैं, तो ये सब सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो वो हम लोग यहाँ पे परफॉर्म करने वाले हैं, ठीक है। तो अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, एक इसके अंदर एक लिस्ट बना लेते हैं, ठीक है। तो लिखते हैं लिस्ट, लिस्ट, ठीक है, ए टैग बना लेते हैं, ठीक है, बन गया। और इसके अंदर लिख देते हैं दिस इज़ लिंक, ठीक है। और इसके अंदर मैं एक क्लास नेम डाल लेता हूँ जिसका नाम रखते हैं लिंक, ठीक है। और इसके बाहर मैं यही वाला जो गूगल का लिंक है वो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो अभी देखते हैं स्ट्रक्चर कैसा है। तो कुछ अभी ऐसा स्ट्रक्चर हम लोग को देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये जो बिग बटन है इस पर हवर इफेक्ट डालेंगे, ठीक है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे चलता हूँ और जो सूडो सिलेक्टर है एंड परसेंट का यहाँ पे सिंबल देना है और यहाँ पे आपको फुल कॉर्नर लेके जो भी आपका स्टेट है, जैसे हवर स्टेट हो गया और भी काफ़ी स्टेट है जैसे फोकस स्टेट, तो सारे स्टेट यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। जो भी आपको सूडो चीज़ यूज़ करना है वो आप यूज़ करें। तो मैं यहाँ पे हवर डालता हूँ और हवर में मैं बीजी बैकग्राउंड कलर जो है उसको मैं कर दूँगा वाइट, ठीक है। और जो टेक्स्ट का कलर है वो होगा ब्लैक, ठीक है। सेव कर दिया मैंने। अब चलिए देखते हैं हवर इफेक्ट आ रहा है कि नहीं। तो देखिए हवर इफेक्ट आ रहा है, इस पर भी आ रहा है और इसे भी किस पर आ रहा है, आपका बिग बटन पे ही आ रहा है, बाकी किसी पे नहीं आ रहा है क्योंकि मैंने उसी पे अप्लाई किया था ना। अब हम क्या करेंगे, जो लिस्ट है ना इसको मैनिपुलेट करेंगे। तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एंड परसेंट यूज़ करके ऐसा लिख सकते हैं। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इसका जो कलर है वो होगा वाइट, ठीक है। देखिए कलर वाइट हो गया, यहाँ पे दिख नहीं रहा है जो आपका डिस्क था ना वो। तो मैं यहाँ पे इसको रेड कर देता हूँ ताकि आपको दिखे। देखिए रेड हो गया लिस्ट का कलर। और चाहे तो आप इस एंड परसेंट नहीं भी देंगे तो आपका काम हो जाएगा, सेम रिजल्ट आएगा। और अगर मान लीजिए मुझे ये क्लास को यहाँ पे एक्सेस करना है तो वो भी आसान है, बस यहाँ पे लिखना है डॉट लिंक और यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ रेड, ठीक है। जो लिंक है इसको मैं रेड कर देता हूँ कलर को, कलर रेड, ठीक है। तो देखिए अब लिंक रेड हो गया। तो अब हम लोगों ने सीख लिया कि कैसे किसी भी एलिमेंट का नेस्टिंग करके उसका जो स्टाइलिंग है वो चेंज किया जाए, कैसे हम लोग सूडो सेलेक्टर यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे, और उसी तरीके से हम लोग सूडो एलिमेंट यूज़ कर ले, जैसे ये और भी काफ़ी सारे चीज़ें हैं जो कि आप स्टाइल कंपोनेंट के डॉक्स पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा, लेकिन मेरे तरफ से जितना हो सका मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं कि स्टाइल कंपोनेंट के अंदर हम लोग एट्रीब्यूट कैसे अटैच कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी ये जो लिंक है इसको मैं स्टाइल कंपोनेंट बना देता हूँ उसका, ठीक है। तो मैं लिखता हूँ लिंक और इसका मैं स्टाइल कंपोनेंट एक अलग से बना लेता हूँ, लिखता हूँ कॉन्स लिंक और इसको सिंपल लिखते हैं स्टाइल्ड डॉट एंकर टैग, और यहाँ पे जो इसका प्रॉपर्टी है ये वाला मैं यहाँ से कट कर लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं है अब। और सिंपली ये जो क्लास नेम है मैं यहाँ से इसको हटा देता हूँ। अभी एक चीज़ देखिए कि ये जो लिंक पे अगर मैं क्लिक करूँगा तो ये गूगल खुलेगा, गूगल खुला लेकिन सेम पेज पे खुल रहा है। तो मैं सिंपल अभी क्या करूँगा, एट्रीब्यूट लिखूँगा टारगेट, और टारगेट में मैं लिखूँगा ब्लैंक। तो ये क्या होगा, न्यू टैब में खुलेगा। मैं क्लिक करता हूँ, देखिए न्यू टैब में खुलेगा। तो इसी एट्रीब्यूट को अगर आप डिफ़ॉल्ट रखना चाहते हैं तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, सिंपल यहाँ जाना है और लिखना है ए टी टी एट्रीब्यूट्स आ गया, और इसके अंदर आपको एक फंक्शन मिलेगा और यहाँ पे आप लिख सकते हैं। चलिए मैं लिखता हूँ एट्रीब्यूट में हम लोग क्या चेंज करना था, टारगेट, ठीक है। तो मैं लिखता हूँ टारगेट, और टारगेट में हम लोग का क्या होगा, ब्लैंक, ठीक है, ब्लैंक, ठीक है। तो ये मैंने डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट कर दिया। तो अब मैं इसको नहीं लिखूँगा फिर भी काम करेगा। देखिए मैं क्लिक करता हूँ, देखिए अभी भी सेम बिहेवियर है। तो इस टाइप से आप अटैच कर सकते हैं स्टाइल कंपोनेंट में एट्रीब्यूट्स, ठीक है। तो अब चलिए हम लोग देखते हैं कि एनिमेशन कैसे हम लोग परफॉर्म कर सकते हैं स्टाइल्ड कंपोनेंट में, ठीक है। तो इसके लिए मैं एक एनिमेशन का एक प्रॉपर्टी है, आ, क्या करता हूँ, ये जो बटन है मेन बटन, इसमें अप्लाई करता हूँ, ठीक है। और ये रोटेट नाम का एनिमेशन हम लोग को बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके लिए मैं लिखता हूँ कॉन्स्ट रोटेट, ठीक है, और इसके ऊपर मिलता है एक की फ्रेम, ठीक है। तो की फ्रेम आपको इंपोर्ट करना होगा स्टाइल कंपोनेंट में, तो इसको यहीं से कर लेते हैं, अलग से इंपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर भी आपको बैकटिक्स लगाना है और सिंपल यहाँ लिखना है कहाँ से कहाँ तक। तो जैसा आप सी एस एस में प्लेन में करते हैं वैसा ही आपको यहाँ पर करना है। तो मैं लिखता हूँ यहाँ फ्रॉम, तो ट्रांसफॉर्मेशन रोटेट करता हूँ ज़ीरो डिग्री से और टू कर देते हैं टू ट्रांसफॉर्मेशन, और ये होगा रोटेट आपका 360 डिग्री, ठीक है। इसको सेव करते हैं। तो चलिए अब बिहेवियर देखते हैं क्या चेंजेस आया। तो देखिए सारे बटन यहाँ पे गोल गोल घूमने लगे। तो इस टाइप से आप लोग एनिमेशन यहाँ पे परफॉर्म कर सकते हैं। तो अब हम लोग चलिए देखेंगे कि ग्लोबल स्टाइल स्टाइल कंपोनेंट के अंदर कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, सबको अभी क्लोज़ कर देता हूँ यहाँ तक, और यहाँ पे एक कंपोनेंट बनाएंगे, लिखते हैं कॉन्स्ट ग्लोबल स्टाइल, ठीक है। और इसमें सिंपल क्या करना है, यहाँ पे जो ग्लोबल स्टाइल है इसको यहाँ से इंपोर्ट करना है, क्रिएट ग्लोबल स्टाइल, ठीक है। और इतना करने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे क्रिएट ग्लोबल स्टाइल है उसके अंदर आपको ऑब्जेक्ट मिलता है, तो यहाँ पे आप कुछ भी पास कर सकते हैं। जैसे बॉडी मैंने सेलेक्ट कर लिया, तो बॉडी का जो कलर है वो मुझे रखना है ब्लैक, ठीक है। बीजी बैकग्राउंड मैं रख लेता हूँ, तो यहाँ पे मैं स्ट्रिंग पास करूँगा ब्लैक, ठीक है। और इस स्टाइल्ड को मैं कॉपी करूँगा और ये जो डिव है इसको मैं अभी फ़िलहाल हटा देता हूँ और बस यहाँ पे मैं इसको अप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। तो ये अप्लाई हो गया। तो चलिए देखते हैं क्या बिहेवियर है। तो इस टाइप से हमारा ग्लोबल हो गया। तो इसे हम लोग चाहते तो इंडेक्स में रख लेते हैं, ठीक है। एक बार मैं इंडेक्स डॉट जी एस में चलता हूँ और इसको यहाँ रखता हूँ और यहाँ से मैं हटा देता हूँ, ठीक है। और इसे मैं कट करता हूँ यहाँ से और वापस से यहाँ, ठीक है, पेस्ट करते हैं और इसको भी इंपोर्ट करना होगा। इंपोर्ट हो गया। तो देखिए अभी भी सेम बिहेवियर है। तो इस टाइप से हम लोग ग्लोबल सीएसएस का यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम लोग देखेंगे कि थीमिंग कैसे परफॉर्म करना है, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग को सबसे पहले तो थीम प्रोवाइडर इंपोर्ट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इंपोर्ट करता हूँ थीम प्रोवाइडर और इसे मैं ग्लोबल के ऊपर ही रख देता हूँ, ठीक है। अभी मैं इसको कट करके यहाँ पे डाला और ये जो ग्लोबल है इसको मैं थीम प्रोवाइडर के जस्ट नीचे डाल दिया, ठीक है। तो इस थीम प्रोवाइडर के अंदर हम लोग को थीम प्रोवाइड करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ, लिखता हूँ कॉन्स्ट थीम, ठीक है। और इसके अंदर मैं कलर्स बना लेता हूँ। तो कलर्स में मैं रखता हूँ प्राइमरी, ठीक है। प्राइमरी में मैं कलर या रख देता हूँ क्या, येलो अभी के लिए, ठीक है। और इसको अब मान लीजिए एक्सेस करना है तो उसके लिए पहले तो ये थीम को मैं यहाँ पास कर देता हूँ थीम, ठीक है। तो इसे चाहे तो आप किसी और फाइल में रख सकते हैं, लेकिन अभी भी चलेगा, कोई नहीं। तो बस इस थीम को पास करने से अब हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं चलूँगा यहाँ पे बटन में, तो यहाँ पे देखिए जो कलर अभी फ़िलहाल क्या है, वाइट है। तो थीम को एक्सेस करने के लिए क्या करना होगा, डॉलर साइन लगाएंगे और यहाँ लिखेंगे प्रॉप्स, प्रॉप्स डॉट थीम डॉट और हम लोग का जो था प्राइमरी, ठीक है, प्राइमरी मैंने पास कर दिया। और बाई चांस प्राइमरी नहीं आता है तो यहाँ पे सिंपल मैं वाइट पास कर दिया कलर, ठीक है। इसको सेव करते हैं और देखते हैं। तो अभी भी यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं आए। तो यहाँ पे कलर्स के अंदर था ना, कलर्स करते हैं, हाँ देखिए अब हो गया। तो यहाँ पे हम लोग का थीम भी वर्क कर रहा है। तो आप कहीं भी एक स्पेसिफिक कलर डिफाइन कर लीजिए और वहाँ से आप कर सकते हैं। और इसी चीज़ की मदद से आप क्या कर सकते हैं, डार्क या वाइट थीम आप अप्लाई कर सकते हैं। बस आपको क्या करना है, एक स्टेट बना लेना है रिएक्ट के अंदर और एक बटन से टॉगल करना है और उसी से यहाँ पे एक प्रॉप्स पास करें बटन में और वहाँ से आप इसका जो थीम है वो बटन क्लिक पे चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइस मैंने जितने भी फीचर्स थे जो कि आपको शुरुआत में सीखने चाहिए वो मैंने आपको सारे बता दिया। और अगर आपको कोई दिक्कत आता है तो आप सबसे पहले स्टाइल कंपोनेंट के डॉक्यूमेंटेशन को पूरा देखें और वहाँ दिक्कत फिर भी आ रही है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, तो मैं आपकी हेल्प करने के लिए हमेशा रेडी रहता हूँ, ठीक है। तो इसी बात पर आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक करके ही जाना है। तो मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।